तो hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे बढ़िया मैं सुविधा नहीं दे सकता हूं आप लोगों को। एग्जाम बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है आप लोगों के लिए और इंग्लिश में आप लोगों को दिक्कत हो रही थी ना, पूरा इंग्लिश का समाधान लेकर आया हूँ। देखिए ये वीडियो बस तुरंत डाउनलोड कीजिए, तुरंत देख लीजिए। इस वीडियो से आपको क्या मिल जाएगा कि जो प्रोज के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं और जो सप्लीमेंट्री के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं, पूरा का पूरा एक ही वीडियो में चैप्टर वाइज कंप्लीट कराने वाला हूँ, चैप्टर वाइज। इसके बाद कोई भी short answer type question video देखने की जरूरत नहीं है प्रोज और सप्लीमेंट्री का, ठीक है। इस तरह तो अब सही है ना। इसके बाद लॉन्ग इंपॉर्टेंट लगा दूंगा तो उसका क्लियर हो जाएगा, एक एक वीडियो में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। इसके बाद आप आराम से पढ़ के उनकी तैयारी कर सकते हैं। मिक्स करूंगा तो कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। इसलिए प्रोज का मैं अलग शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और सप्लीमेंट्री का अलग शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन अभी आपके चैप्टर वाइज नाम नेम लिख कर लेकर आया हूँ कि इस चैप्टर से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूरा तैयार हो जाएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी अब तो लाइक करना ही पड़ेगा आप लोगों को। एक हज़ार लाइक इस वीडियो पर हमने टारगेट रखा है। वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड या जितने लोग होंगे शेयर कर दीजिए और एग्जाम में बैठिएगा, देखिए नहीं फंसेगा तो कहिएगा, बहुत अच्छा स्कोर करके आप आएंगे एग्जाम में, मेरा वादा है आप लोगों से। बस हाँ, आप लोग बढ़िया से पढ़ते रहिए, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ उसको आप, आप याद करके जाइएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए पहला चैप्टर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, वो भी सप्लीमेंट्री का। सप्लीमेंट्री का पहला चैप्टर है अ ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी। पहला चैप्टर क्या है? अ ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी। इसके पहले मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का। पहला क्वेश्चन नोट कीजिए, Why was Doctor Herriot real worried about Tricki? Doctor Herriot Tricki के बारे में वास्तव में चिंतित क्यों थे? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आंसर लिखेंगे हम लोग यहाँ पे कि when Doctor Herriot saw the dog with his mistress Mister Pumphrey, he was shocked at his appearance. The dog had become hugely fat. He looked like a bloated sausage with four legs. Such a miserable conditions of the dog really worried the doctor. ये आपका क्वेश्चन नंबर पहला है और पहले चैप्टर का very very most important question. पहले इसको तैयार करके ही आपको जाना है, जितना मैं क्वेश्चन बताऊंगा सब तैयार करके आपको पहुंचना है। इस चैप्टर से मैंने तीन शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन लिया है, पहला कंप्लीट हो गया और दूसरा देखिए क्या है, इसी चैप्टर का है कि what was the only fault of Tricki as diagnosed by Doctor Herriot. Doctor Herriot के निरीक्षण के अनुसार ट्रिकी की एकमात्र गलती क्या थी? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, कैसे आप इसका आंसर लिखेंगे कि Doctor Herriot diagnosed that the only fault of Tricki for his health conditions was his greed for food. He did not know to refuse food. He would tackle a meal at any hours of the day और नाइट। ये आपका इसी चैप्टर का दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है जो बता रहा हूँ, बस आराम से लिख के याद करके जाइएगा और बहुत ही अच्छा स्कोर करके आएंगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ये क्वेश्चन नंबर दूसरा क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, इसी चैप्टर का है, लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। और ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी का लास्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन कि what was the effect What was the effect of convalescence word on Mister Pumphrey? स्वास्थ्य सुधार शब्द का श्रीमती पंफरे पर क्या प्रभाव पड़ा? तो ये देखिए आंसर कैसे लिखेंगे आप इसका कि the word convalescence put great effect, मतलब great effect on Mister Pumphrey. She started to bring round fresh eggs, two dozen at a time, to build up Tricki strength. After that she also sent bottles of wine and brandy to make Tricki strong. ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पहले चैप्टर का तीन महत्वपूर्ण प्रश्न हमने समाप्त कर दिया, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, इसके बाहर नहीं पूछेगा इस चैप्टर से। दूसरा चैप्टर है द थीफ्स स्टोरी। अब इस द थीफ्स स्टोरी के जो चैप्टर, इसमें हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का। ठीक है, पहला क्या है देखिए, पहला है was Hari Singh his real name question marks, why did not he tell his real name. कह रहा है क्या हरि सिंह उसका वास्तविक नाम था कि उसने अपना वास्तविक नाम क्यों नहीं बताया। ठीक है, तो देखिए कैसे इसका आंसर लिखेंगे कि Hari Singh was his real name, Hari Singh was not his real name was, he lied to Anil because he took a new name every month that kept his ahead of the police and his former employers. ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर है जो कि very most important question number आपका चैप्टर दूसरे का यह है। ठीक है, बहुत ही प्यारा प्रश्न है, इसको आप याद कर लीजिए। अभी इसी चैप्टर का एक और बचा है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, यह why did Hari feel nervous, Hari को बेचे, बेचैनी क्यों अनुभव हुई, हरि को बेचैनी क्यों अनुभव हुई। तो देखिए लिखेंगे आंसर इसका कि Hari Singh was nervous because it is much easier to steal somethings than to return it undetected. Hari Singh did not want to be a catch and lose Anil trust. Hari को बेचैनी क्यों अनुभव हुई, यहाँ पे लिखिए इस क्वेश्चन को याद कर जाइए, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। तीसरा चैप्टर अब है आप लोगों का, तीसरे चैप्टर से हमने तीन महत्वपूर्ण प्रश्न लिया है क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है चैप्टर है। क्या, फुटप्रिंट विदाउट फीट, चैप्टर का नाम है फुटप्रिंट विदाउट फीट। और इसका देखिए पहला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का है कि why were the two boys in London surprise and fascinated. ठीक है, कि लंदन में दो लड़के क्यों अचंभित और आकर्षित हुए। ठीक है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। कैसे देंगे इसका आंसर कि the two boys in London were surprised and fascinated by the fresh muddy Footprint they saw at step of a house. When they followed the footprint Griffin, they were shocked to see that footprints were appearing but there was no person around. ठीक है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको जल्दी से नोट कीजिए। और इसके बाद इसी चैप्टर का जो दूसरा महत्वपूर्ण है और पूरा सातवां महत्वपूर्ण प्रश्न है सबका मिलाकर। तो चलिए इस चैप्टर का दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे दिख रहा है आप लोगों को कि what was the mystery of the footprint, कह रहा है कि कदमों के निशानों का रहस्य क्या था। तो देखिए आंसर लिखेंगे कि the mystery of the footprint was simple enough that were a footprints of a scientist who had just discovered how to make the human body transparent. The scientist Griffin had sw-, uh, swallowed certain rare drugs and his body because, uh, become as transparent as a sheet of glass. ठीक है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से आप इसको नोट कीजिए और याद कर लीजिएगा। इसी चैप्टर का लास्ट प्रश्न, तीस, तीन प्रश्न हमने कहा था ना, इस चैप्टर का लास्ट प्रश्न है। इसके बाद चौथा चैप्टर और पढ़ेंगे। यह है कि describe the constable incident, describe the constable incident, constable घटना का वर्णन कीजिए, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। कैसे लिखेंगे कि the policeman tried to catch Griffin but he looked a headless man. Griffin hit the constable, then Griffin took off his cloth and became totally invisible. The constable was hit by unseen blow. Griffin known his him unconscious. ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 8 है जो कि चैप्टर नंबर तीसरे से लिया गया था, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था और इसको जल्दी से आप नोट कीजिए। और चौथा चैप्टर आपका स्टार्ट होगा यहाँ से कि the making of a scientist, the making of a scientist, ये आपका चौथा चैप्टर है। और इस चैप्टर का हमने तीन महत्वपूर्ण प्रश्न लिया, इस चैप्टर का भी हमने तीन महत्वपूर्ण प्रश्न लिया है। क्या कि why did Ebright started taking the butterflies, Ebright ने तितलियों पर टैग लगाना क्यों प्रारंभ किया। ठीक है, तो देखिए आंसर कैसे देंगे इसका कि Ebright's mother gave him a book the travels of monarch X Richard real read the whole book. At the last page of the book reader were invited to help study butterfly migration. They were asked to, to tag butterflies for research by Doctor Frederick Urquhart of the University of Toronto, Canada. ठीक है, इब्राइट ने तितलियों पर टैग लगाना क्यों प्रारंभ किया, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इसे आप लोग जरूर से इसको तैयार करके ही आपको जाना है। ठीक है, और इसी चैप्टर का दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है और पूरे का दसवां महत्वपूर्ण प्रश्न है क्या है, इसको जल्दी से नोट कीजिए कि mention any two of Ebright contribution to the world of science.
विज्ञान जगत में इब्राइट के किन्हीं दो योगदानों का वर्णन कीजिए। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो लिखेंगे कि the two contribution of Ebright to the world of science were, पहला कि Ebright built a device that so that the spots on monarch butterfly wings produce a hormone that is necessary for the growth of the butterfly. इसके बाद दूसरा है कि his other important contribution was his study of how cells read their DNA. ठीक है, देखिए very very most important question है इस चैप्टर का क्लियर। इस चैप्टर का एक और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बचा है, इसके बाद हम लोग पांचवा चैप्टर देखेंगे। यह है आपका कि which project did Richard undertake in the eighth grade. आठवीं कक्षा में रिचर्ड ने कौन सा प्रोजेक्ट बनाया था? ये हम लोग सप्लीमेंट्री का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं, ठीक है। तो आठवीं कक्षा में रिचर्ड ने कौन सा प्रोजेक्ट बनाया था, देखिए कैसे उत्तर देंगे, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। In the eight grades Richard undertook the project to find the case of viral disease that had killed monarch caterpillar. He thought that a beetle might carry the virus, so he rose caterpillars in the parents presence of beetles. He was not able to prove that prove it, but still on a price for it. Very very most important. चौथा चैप्टर का भी हमने महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे समाप्त कर दिया और हम बढ़ेंगे पांचवें चैप्टर की ओर और पांचवा चैप्टर देखेंगे। पांचवा चैप्टर का हमने दो महत्वपूर्ण शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन लिया है और पांचवें चैप्टर का नाम है द नेकलेस। क्या नाम है उसका? द नेकलेस नाम है। और उसका देखने वाले मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कि described Mister Loisel success at the ball, कह रहा कि मैडम लाइसेल की पार्टी की सफलता की व्याख्या कीजिए। ठीक है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, देखिए कैसे लिखेंगे इसका आंसर कि Mister Loisel, Mister Loisel was the centre of attention at the ball. Her beauty, her joy and the gorgeous smile attracted all. She danced happily, hence she had a successful, enjoyable evening at the ball. ठीक है, तो यह क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार कर लीजिए। और इसी चैप्टर का दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको तैयार करके जाना है कि why was Matilda unhappy in her early marriage life. Matilda अपने शुरुआती वैवाहिक जीवन में दुखी क्यों थी? तो देखिए आंसर कैसे लिखेंगे इसका कि Matilda was a pretty marriage lady who was always unhappy in her life because she always wished to be wealthy. She always dreamt of living a marvelous life full of luxury, but in reality she belongs to a family of clerks.
Wherein she did not live a luxurious life. Very very most important है। अब लास्ट चैप्टर आपका बच गया है सप्लीमेंट्री का, इसके बाद हम लोग प्रोज वाला देखेंगे, ठीक है। देखिए भोली चैप्टर का नाम है क्या, भोली। इसके भी हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है। क्या, पहला है कि what happened to Bholi when she was two years old. Bholi जब दो वर्ष की थी तब उसे क्या हुआ था। प्रश्न है कि जब भोली दो वर्ष की थी तो उसे क्या हुआ था। तो देखिए आंसर लिखेंगे कि Bholi suffered from smallpox at the age of two years. Her face and body become full of deep black pock marks. She was still fortunate as her eyes had remained untouched and were fine. ठीक है, very very most important, clear हो गया है प्रश्न। इस चैप्टर का लास्ट, लास्ट प्रश्न आप लोगों का है क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि described Bholi first day at school. Bholi की स्कूल में पहले दिन का वर्णन कीजिए। तो देखिए आंसर कैसे लिखेंगे कि Bholi on her first day of school was bathed and dressed in a clean dress, her hair was washed and oiled. She went to school with her father, looked at the beautiful pictures on the wall and got a book from her teachers. अब यहाँ पे आप लोगों का सप्लीमेंट्री का chapter wise most important question हमने खबर कर खत्म कर दिया। अब हम तुरंत देखने वाले हैं प्रोज के most important question, short, short answer type question, ताकि एक ही वीडियो में पूरा का पूरा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन खत्म हो जाए और आप इसको लिख के याद कर पाएँ। ठीक है, देखिए शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन अब हम देखने वाले हैं किसका, तो प्रोज का। ये प्रोज है, इस प्रोज का देखने वाले हम लोग। देखिए प्रोज का हम लोग देखने वाले हैं जो दो हज़ार बाईस board exam में पूछा जाएगा, short answer type question chapter wise. जैसे पहला है अ लेटर टू गॉड। अब इसके महत्वपूर्ण प्रश्न आपको याद करके जाना है, मात्र दो, दो महत्वपूर्ण प्रश्न याद करके जाना है। पहला कि who was Lencho, what were his main problem. Lencho कौन था, उसकी मुख्य समस्याएं क्या थी। तो Lencho was a hard working farmer who lived on a crest of a low hill with his family. His was the only houses in the entire valley. Very very most important, इसको याद करके ही आपको किसी कीमत पे जाना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और इसी चैप्टर का ये वाला क्वेश्चन और भी महत्वपूर्ण है कि why did Lencho write a letter to God. Lencho ने ईश्वर को पत्र क्यों लिखा। ठीक है, तो देखिए आंसर कैसे लिखेंगे इसका कि Lencho wrote a letter to God because God was the only hope in his despair. His crops had been destroyed by a hailstorm. He needed money to sow a new crops and supported his family till the next crops, till the next crop. Being a firm believer of God, he wrote a letter to God and requested him to send hundred pieces to sow his field again and support his family till the next crop. देखिए वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर दूसरा है और इस चैप्टर के तो ये दो महत्वपूर्ण प्रश्न तो याद होने ही चाहिए किसी कीमत पे। इसके बाद दूसरा चैप्टर आ जाता है द नेल्सन मंडेला।
ठीक है, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ठीक है, द नेल्सन मंडेला। अब इसके महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं, क्या है कि why was Mandela not able to enjoy his limited freedom. Very very most important question है। तो आंसर लिखेंगे कि Mandela was not able to enjoy his limited freedom because he knew that people of his country were not free, they were sufferings by poverty and racial discrimination. Very very most important है। इस चैप्टर का भी हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया, पहला क्लियर हो गया ना। इसी चैप्टर का दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्या है कि describe the inauguration ceremony in simple word. Describe करना है इनॉग्रेशन सेरेमनी का, वो भी साधारण शब्दों में। तो कैसे लिखेंगे कि it was the dog of tenth May 1994, the first democratic non racial government of a black president Nelson Mandela was to be installed. Dignitary, dignitaries from different countries participated in the ceremony. ठीक है, केयरमोनी, केयरमोनी है, क्लियर हो गया ना। चलिए, तो इस चैप्टर के दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं बता दिया। इसके बाद तीसरा जो चैप्टर आता है यहाँ पे, वो तीसरा चैप्टर है from the diary of Anne Frank. From the diary of Anne Frank, इसके भी हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वो क्या है, चलिए नोट कीजिए कि described any feeling about having a diary. तो देखिए आंसर कैसे लिखेंगे इसका कि Anne Frank is a 30 years old teenager. She feels that writing in a diary is strange. She believes that no one would be interested in reading her diary. People would think that as a teenager, teenage, she would have many people to talk to, but in reality she doesn't have any person to talk. Any person to talk. Very very most important है, इसको जरूर से तैयार करके आप जाइएगा। और इसी के साथ इसी चैप्टर का एक और महत्वपूर्ण प्रश्न मैं बताने वाला हूँ। इसके बाद चैप्टर 4 की तरफ बढ़ेंगे और यह है, नोट कीजिए कि why Annie decide to write a diary. Why Annie decide to write a diary. तो आंसर लिखेंगे कि Annie had decided to write a diary because she wanted to disclose her secret in it as she had never been able to confide in anyone. She hoped that the diary, which she named Kitty, would be a great source of comfort to her, as the things that paper has more patience than people. ठीक है, तो इस चैप्टर का हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन बता दिया। और इसी के साथ हम बढ़ेंगे तुरंत चौथे चैप्टर की तरफ।
चौथा चैप्टर देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चौथा चैप्टर, चौथा चैप्टर में तीन पॉइंट है। चौथा चैप्टर में आपके कितने पॉइंट है? तीन। जैसे glimpses of India, glimpses of India ये चैप्टर का नाम है, इसमें तीन पॉइंट है। अ बेकर ऑफ फ्रॉम गोवा, एक कुर्ग है, एक टी ऑफ फ्रॉम असम है। तो सबके हमने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है ताकि एक भी चीज छूटे ना, बहुत अच्छा स्कोर कर पाए आप। तो अ बेकर फ्रॉम गोवा के जो मोस्ट इंपोर्टेंट, दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ। उसका पहला है कि describe the dress of the bakers, describe the dress of the bakers, ठीक है। ड्रेस का, अ, डिस्क्राइब करना है आप लोगों को, उसका वर्णन करना है बेकर्स के ड्रेस का। तो लिखेंगे कि the bakers had a peculiar dress earlier known as the kabai. It was a one piece long frock reaching down to the knees. They also wore a shirt and a trouser which were shorter than full length on and longer than half pant. ठीक है, तो उसके ड्रेस का हमने वर्णन करा दिया है, किसका? बेकर्स का। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन था और आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। जल्दी से नोट कीजिए। और इसी चैप्टर का दूसरा देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन क्या है, उसको नोट करना है कि what did the bakers, what did the bakers do first when he reached a house. ठीक है, आंसर लिखेंगे कि once the bakers reached a house he would first greet the lady of the house by saying good morning. He would then place the bakers on the verticals bamboo and deliver the loaves to the servant, to the servant. ठीक है, क्लियर हो गया। अब इसी चैप्टर का दूसरा पॉइंट है कुर्ग। अब कुर्ग का भी हमने एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन उठाया जो कि आपके एग्जाम में आ सकता है, और वो क्या है कि describe the wild life of Coorg, very very most important, describe the wild life of Coorg. तो आंसर कैसे लिखेंगे इसका, देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि Coorg consists of various species of birds and animals. Its water is a home to a large fresh water fish named Mahseer. One can find squirrel, elephant, longer slender loris, etc. Her, uh, here there are many species of bird, bees and butterflies that. ठीक है, ये आपका कुर्ग का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था। और तीसरा पॉइंट इस चैप्टर का आता है आप लोगों का कि टी फ्रॉम असम। क्या आता है? टी फ्रॉम असम। इसके भी हमने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है, very very most important question, जो कि आप लोगों का क्वेश्चन नंबर दसवां है। Why did Pranjal's father say that Rajveer had done his homework before visiting Assam? ठीक है, तो आंसर लिखेंगे इसका कि Pranjal father said to Rajveer had done his homework before visiting Assam because she told Pranjal father many fact about growing tea and its popularity.
Very very most important question है। अब चलिए क्लियर होगा ना, तो चौथा चैप्टर कंप्लीट होता हुआ। पांचवा चैप्टर, पांचवा चैप्टर का नाम है कि madam rides the bus, madam rides the bus. इस चैप्टर का हमने एक ही महत्वपूर्ण प्रश्न लिया जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्या है कि how did Valli manage to move out of the house without her mother's knowledge. ठीक है, कैसे आंसर लिखेंगे इसका कि Valli manage very easily to move out of the house without her mother's knowledge because every day after lunch her mother took a nap from about one of four. Valli used their hours for her first excursions outer side, outside the village. Very very most important है, पांचवें चैप्टर का एक क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिए। इसके बाद लास्ट चैप्टर आता है, लास्ट चैप्टर का हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है और उसका नाम है कि the sermon at Banaras, the sermon at Banaras. इसके हमने दो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का। और देख लीजिए इसका क्वेश्चन नंबर बारह कि what is the nature of human beings life according to Buddha. ठीक है, तो आंसर लिखेंगे कैसे इसका कि the nature of human beings according to Buddha is troubled and brief, it is combined with pains, just as ripe fruits are in dangers of failing, so mortals are in a danger of death, all have to died. Very very most important आप लोगों का ये क्वेश्चन है, जरूर से इसको लिख के याद कर लीजिएगा। लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद पूरा का पूरा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन खत्म कि who told Kisa Gautami about the Buddha, what did he say. ठीक है, तो देखिए आंसर कैसे लिखेंगे इसका कि Kisa Gautami met a man who told her about Buddha. He said that he knew a physician who can gives, who can gives medicine for her sons. He said that his name was Shakyamuni the Buddha. तो यहाँ पे कंप्लीट होता है पूरा का पूरा short, short answer type question पूरा खत्म, प्रोज और अब किसका सप्लीमेंट्री दोनों का। अब इसके बाद तो कोई वीडियो देखने की जरूरत है ही नहीं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की। ठीक है, इतना तैयार करके चले जाइए और बहुत ही ज़्यादा स्कोर आप लोग अच्छा करके आएंगे। मेरे प्यारे विद्यार्थी, वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नया तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।